हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Kamat Ki Rasoi में। दोस्तों आज हम बनाएंगे til ke laddu जो मुंह में जाते ही घुल जाएगा। दोस्तों बिल्कुल नए तरीके से बनाएंगे, तो वीडियो पे बने रहना, वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखना। दोस्तों यहाँ पे हमने til ke laddu बनाने के लिए 300 ग्राम til लिया है। ये सफ़ेद वाला til है दोस्तों, और इसे मैंने फटक कर साफ़ कर लिया है। और साथ ही हमने 300 ग्राम गुड़ लिया है। तो जब भी आप til ke laddu बनाते हो ना, तो दोनों की क्वांटिटी आपको इक्वल ही रखनी है। 300 ग्राम til और 300 ग्राम गुड़। गुड़ को हमने टुकड़ों में तोड़ लिया है। आधा कप जितना हमने पानी लिया है दोस्तों, और एक चम्मच हमने अदरक का रस लिया है। क्योंकि दोस्तों अदरक का जो रस होता है ना, इसका टेस्ट लड्डू में बहुत ही अच्छा आता है, तो आप ज़रूर ऐड करना। और यहाँ पे हमने आधा चम्मच जितना इलायची पाउडर लिया है। और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे हम रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई को हमें दोस्तों बहुत अच्छे से गर्म करना है। जब हमारी कढ़ाई गर्म हो जाएगी ना, तो अब इसमें हम til डाल देंगे। और til डालने के बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे ही हम til की अच्छे से भुनाई करेंगे। तो दोस्तों ध्यान रहे, til को हमें मीडियम फ्लेम पे ही भूनना है, तभी हमारा जो लड्डू है ना बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगा। क्योंकि दोस्तों til में बहुत अधिक मात्रा में ऑयल होता है और जब इसे हम हाई फ्लेम पे भूनते हैं ना, तो til जो है ना जलने लगता है, इसमें कड़वापन आ जाता है और जो लड्डू है ना वो अच्छा नहीं बनता, वो भी कड़वा हो जाता है। तो इसीलिए दोस्तों हमें til को बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे ही भूनना है, तभी हमारा जो लड्डू है ना बहुत बढ़िया बनके तैयार होगा। और दोस्तों वीडियो को बिना स्किप करे देखना, मैं बहुत ही छोटी-छोटी ट्रिक बताऊंगी, इससे आपका लड्डू बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार होगा। दोस्तों अगर आपके लड्डू भी बनाते वक्त टूट जाते हैं ना, बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनते, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना। यहाँ पे देखिए दोस्तों, बातों बातों में हमने til को बहुत अच्छे से भून लिया है और til में बहुत ही अच्छा कलर भी आ चुका है, आप वीडियो में देख सकते हो। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और til को प्लेट में निकाल लेते हैं। तो दोस्तों til को भूनने के बाद कभी भी आप कढ़ाई में मत छोड़ना, नहीं तो कढ़ाई गर्म रहती है ना तो til जल जाएगा। यहाँ पे हमने प्लेट में til को निकाल दिया है। अब हम क्या करेंगे ना, til को ऐसे ही ठंडा होने देते हैं प्लेट में। और हम कढ़ाई जो जिसमें हमने til को भूना है ना, उसी में हम क्या करेंगे ना, जो हमने आधा कप पानी लिया था ना, इसे डाल देंगे। दोस्तों हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना, बस आधा कप ही पानी डालना है। अब इसमें हम डाल देते हैं गुड़ को।
फ्लेम हमने बिल्कुल मीडियम रखा है दोस्तों। मीडियम फ्लेम पे ही हमें गुड़ को लगातार चलाते हुए अच्छे से पकाना है। तो अभी आप थोड़ी देर में ही देखेंगे गुड़ जो है ना वो मेल्ट हो जाएगा। हमें कोई गुड़ को तोड़ के घिस के डालने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे टुकड़ों में भी आप डालेंगे ना फिर भी आपका लड्डू बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। आप बस वीडियो पे बने रहना। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आप सबको अच्छी लग रही है ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। इससे मुझे पता चलता है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है। और दोस्तों अगर पसंद नहीं आती है तो आप कमेंट में बता सकते हो। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमने गुड़ को अच्छे से चलाते हुए पिघला लिया है। इसमें बिल्कुल भी अब गांठ नहीं है। तो अब हमें गुड़ को लगातार चलाते हुए अच्छे से पकाना है। फ्लेम हमने मीडियम रखा है दोस्तों। जब भी आप गुड़ को पकाते हो ना तो मीडियम फ्लेम पे ही पकाना, तभी जो है ना आपका गुड़ अच्छे से पकेगा। तो यहाँ पे हमें लगातार चलाते हुए गुड़ को पकाना है। तीन से चार मिनट हो गया है दोस्तों और हमारा जो गुड़ है ना वो देखने से पता चल रहा है कि बहुत अच्छे से पक चुका है, कलर भी चेंज हो चुका है। पर मैं आपको दिखाती हूँ कि हमें पता कैसे चलेगा कि ये लड्डू के लिए परफेक्ट है। हमें क्या करना है ना, बिल्कुल थोड़ा सा गुड़ लेना है इस तरीके से, जिस चीज़ पे आप चला रहे हो या चम्मच से बिल्कुल थोड़ा सा इस तरीके से उठाना है और इसे हमें पानी में कुछ बूंदें डालनी है। ये देखिए इस तरीके से जैसे हम पानी में डालेंगे ना और गुड़ को उठाएंगे ना, अगर ये लड्डू सब बनने लगे तो आप समझ लेना कि ये बिल्कुल परफेक्ट है लड्डू तैयार करने के लिए, तिल डालने के लिए। तो अब हम गुड़ को और ज़्यादा नहीं पकाएंगे, हमारा गुड़ बहुत अच्छे से पक चुका है दोस्तों। अब इसमें हम डाल देंगे तिल को। जो तिल को हमने भून के रखा था ना, उससे पहले हम इसमें डाल देते हैं अदरक का रस और साथ ही हम डाल देंगे इसमें इलायची का पाउडर। तो दोस्तों जब भी आप तिल का लड्डू बनाते हो ये दोनों चीज़ ज़रूर डालना, इससे ही हमारे til ke laddu में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। हमारे बिहार में जब भी तिल का लड्डू बनता है ना, इसी तरीके से बनाया जाता है दोस्तों। अब इसमें हम तिल को भी डाल देंगे और बहुत अच्छे से तिल को हमें मिक्स करना है गुड़ के साथ। गैस को हमने ऑफ़ कर दिया है क्योंकि कढ़ाई जो है ना हमारी गर्म है, इसी में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों हमने तिल को बहुत अच्छे से गुड़ के साथ मिक्स कर दिया है। अब इस सारे पोषण को ना हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इससे क्या होगा ना, हमारा जो पोषण है ना वो बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा, क्योंकि इसमें गुड़ है ना दोस्तों, तो कढ़ाई में अगर हम छोड़ देते ना तो ये चिपक जाता और गर्म ही रहता। तो इसीलिए हमने प्लेट में निकाल लिया है ताकि जल्दी से हमारा पोषण ठंडा हो जाए और हम फटाफट से लड्डू बना लें। क्योंकि तिल का लड्डू दोस्तों हमें हल्का सा गर्म में ही बनाना होता है। अगर आप बहुत ज़्यादा ठंडा करके बनाएंगे ना तो आपका लड्डू बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। इस बात का दोस्तों आप ध्यान रखना। अब हमें क्या करना है ना, थोड़ा सा हाथों पे पानी लगाना है। पानी की जगह आप तेल भी लगा सकते हो, लेकिन पानी लगाने से ये होगा ना दोस्तों कि आप गर्म में भी लड्डू आसानी से बना सकोगे। तो मैंने हाथों पे थोड़ा सा पानी लगाया है, फिर थोड़ा थोड़ा पोर्शन उठाऊंगी और हाथों से राउंड करते हुए ना गोल गोल लड्डू बना लूँगी। तो आप अपने मन चाहे शेप में लड्डू बना सकते हो, छोटा बड़ा ओवल जैसे भी आपको पसंद है ना, आप उस तरीके से बना सकते हो। मैं यहाँ पे दोस्तों गोल गोल लड्डू बना रही हूँ, जो कि लड्डू देखने में भी अच्छा लगे और खाने में तो ये टेस्टी है ही। तो दोस्तों आप सब मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आप सबको मेरा ये तरीका कैसा लगा और ये वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी है ना दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी आसानी से हमारा जो लड्डू है ना वो बन के तैयार हो रहा है। दोस्तों अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हो ना तिल का लड्डू, तो आप इसी तरीके से बनाना, आपका लड्डू बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगा। और दोस्तों ये तिल का लड्डू को ना बनाने के बाद ठंडा करके स्टोर करके रख के ना आप पूरे महीने भर एंजॉय कर सकते हो। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है दोस्तों। और ये लीजिए हमारा सुपर टेस्टी मुंह में घुल जाने वाला तिल का लड्डू बनके तैयार है, जिसे हमने बिना तामझाम के ही बना के तैयार किया है। तो दोस्तों मेरे कहने से एक बार आप भी इस तरीके से तिल का लड्डू अपने घर पे बनाइए और अपने परिवार में सभी को खिलाइए। दोस्तों आपके परिवार में सभी को बहुत पसंद आएगा, इस बात की गारंटी मैं लेती हूँ।
और दोस्तों, अगर आप सबको तिल का लड्डू बनाने का तरीका पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर करिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए दोस्तों। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।